इस देश में अभी ना अभी तक भाई जितनी गाड़ियाँ देखी है 90 परसेंट फॉर्चूनर हाईलैक्स या फिर फोर्ड की रेंजर। और ये जनवरी का मंथ है, फिर भी देख लो बत्तीस डिग्री हो रखा है। और आज इसको फाइनल बाय बाय बोल के भाई मैं जा रहा हूँ इंडिया में। जी हाँ भाई, scorpio-n रहेगी अब laos में और मुझे इमरजेंसी में जाना पड़ रहा है इंडिया। कॉन्ट्रैक्टर था ना, उसको हमने पैसे दे रखे थे, बट भाई वो बिना काम करे भाग गया और पैसे भी ले गया। चलो जी पेट पूजा डन। और बिल देख लो, तीन लाख नौ हजार रुपए का बिल आया सिर्फ पिज्जा खाने का। भाई साहब इतनी महंगी कंट्री है ना भाई, तीन लाख रुपए का पिज्जा खाया है हमने, सोचो। तो भाई रात को हम यहाँ पे रुके थे, आपको मैंने दिखाया था, लगेज वगैरह सारा सेट कर लिया है। उठते उठते काफ़ी लेट हो गए, बट कोई नहीं, आज केवल भाई दो घंटे का ही सफ़र है, तो दो नहीं ढाई घंटे का सफ़र है, तो हो जाएगा आराम से। गाड़ी की तो कल भाई बैंड बज गई थी, इतने ज़्यादा बारिश, इतना ज़्यादा कीचड़। अब लुआंग प्रबांग पहुँच के आज इसको अच्छे से चपाट बिल्कुल साफ सुथरा करवा देना। ये कैमरा तक नहीं दिख रहा, ये तो चलो हाथ से ही कर देता हूँ भाई, हो जाएगा इतना। बाकी यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है सत्रह जनवरी 2024। मैं हूँ अभी laos के खूबसूरत शहर जिसका नाम मुझे नहीं पता, छोटा सा गाँव है, शहर भी नहीं है ये। और आप देख रहे हो भाई नमस्ते australia road trip का एक और नया एपिसोड। इस ट्रिप पे हम निकले हुए भाई इंडिया से australia by road अपनी scorpio-n को लेके एक सौ दस दिनों के लिए, जिसमें हम भाई ग्यारह से भी ज़्यादा देश कवर करेंगे और पच्चीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी को चला के पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया में। बहुत ही एपिक वाली road Trip है भाई। जैसे आपने लंदन सीरीज को सपोर्ट दिखाया, वैसे ही भाई इस ट्रिप पे भी लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब मार के बेल आइकन जरूर दबाना है। अच्छे से भाई कैमरा तो साफ कर ही दूँ कम से कम। चलो ये आंटी जी थी, बाय। <laughs> डर गए। <laughs> डर क्यों गए भाई साहब हैं? और ये साफ कर लेते हैं भाई अच्छे से ताकि चलो जी let's go. Literally भाई बहुत ज़्यादा कीचड़ था कल, हद से ज़्यादा हालत ख़राब हो गई कल तो सही में। इतनी सही है ना आंटी भाई साहब, रात को भी हमें खाना बनाने दिया और सौ रुपये लिए इंडिया के, और अभी भी पूछ रही थी कि खाना नहीं खा के जा रहे। मैंने कहा हमें तो रोज़ आदत सी हुई पड़ी है कि खाली पेट रहने की, मिलता ही नहीं भाई कुछ अपने मतलब का, क्या खाए रोज़ रोज़ मैगी रेडी टू ईट खाने का मन नहीं करता। अब इंडियन खाने की याद आ रही है बहुत ज़्यादा। सेब धो रहा है सोहन, यही खाएंगे। एक ही बचा है, दो है ना, चलो एक एक सेब खा ले। ढाई घंटे बाद भाई लुआंग प्रबांग पहुंच के देखते हैं कुछ पिज़्ज़ा वीज़ा मिल जाए, क्योंकि ये ना पूरी पहले फ्रेंच कॉलोनी हुआ करती थी शायद से, पता नहीं लुआंग प्रबांग भी थी या एक शहर था, मैं एक बार देख के बताऊंगा। तो वहाँ पे पिज़्ज़ा पास्ता ये सब तो मिल ही जाएगा कुछ तो खाने के लिए। दिमाग की दही हो जाती है रोज़ रोज़। भाई जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ ना, कमेंट सेक्शन में आप लोग ये ज़रूर पूछते हो कि अनमोल भाई आपको इतनी सस्ती फ्लाइट टिकट्स और सस्ते होटल्स कहाँ से मिल जाते हैं। भाई आज मैं आपको अपनी सीक्रेट वाली ट्रिक बताता हूँ कैसे मैं इतना सस्ते में सब कुछ बुक करता हूँ। देखो सिंपल है भाई, कोई ऐसे रॉकेट साइंस नहीं है। मैं अपनी सारी ट्रैवल बुकिंग्स के लिए ना यूज़ करता हूँ Wego ऐप का। Wego भाई एक ग्लोबल ट्रैवल ब्रांड है, इनकी सर्विसेज ना आपको different currency and different languages में देखने को मिल जाएगी। This is specially handy while booking international hotels and flight, क्योंकि Wego भाई कंपेयर करता है हंड्रेड्स Of flight and hotel booking websites को, ताकि आपकी ट्रिप के लिए सबसे चीपेस्ट फेयर मिले। You can find flight prices from websites like Make My Trip, Cleartrip, इसके अलावा Ease My Trip and direct flight booking websites also like IndiGo, या फिर डायरेक्टली आप भाई Wego पे भी बुक कर सकते हो। एंड भाई for hotels it offers a choice of home rentals like Airbnb and websites like Booking dot com, Agoda and Make My Trip. अच्छा, अगर आपने Wego ऐप को ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है ना, तो भाई अपडेट जरूर कर लेना, क्योंकि इनकी नई ऐप में ना आपको काफी सारे एक्साइटिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि भाई IRCTC train booking, इसके अलावा इवेंट्स की बुकिंग कर सकते हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, यहाँ पर आप वीजाज के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। देख रहे हो भाई Wego तो मस्त एकदम ऑल इन वन प्लेस है। एंड जैसे कि मैंने बताया, they recently launch visa booking process for quicker and faster application process. सच्ची बताऊं तो मैं अपनी सारी ट्रैवल बुकिंग्स के लिए ना Wego का यूज करता हूं, बट आप किस चीज़ का वेट कर रहे हो, क्योंकि अब आपको भी वो सीक्रेट ट्रिक पता चल चुकी है ना मेरी, तो इसलिए भाई डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मैंने एक लिंक दे रखा है, वहां पे जाके क्लिक करो, डाउनलोड करो Wego ऐप को, और फिर उसके बाद आपकी जितनी भी ट्रैवल बुकिंग्स होगी ना, मस्त प्राइजेस पे आप कर पाओगे। भाई साहब देखना ये यहाँ पे संतरे कितने मिल रहे हैं, जितनी भी राइट में दुकानें हैं हर जगह संतरे ही संतरे हैं, मस्त एकदम। और कल भाई साहब इतनी खतरनाक वाली बारिश आ रही थी कि विंडशील्ड से दिख तक नहीं रहा था, और आज देखना बारिश का नाम और निशान नहीं लग रहा, और रोड भी देख के पता नहीं चल रहा कि कल बारिश आई थी, ऐसा लग रहा है कितने महीनों से बारिश हुई ना हो यहाँ पे। बताओ, नेचर का भी अलग ही करिश्मा है भाई, हैं खतरनाक वाला। पता भाई बोटन जो शहर था ना china बॉर्डर पे बिल्कुल, वहाँ से लेके अभी तक हम ऑलमोस्ट आप समझ लो दो सौ किलोमीटर आ चुके हैं, दो सौ से भी ज़्यादा ही। बट एक भी बीच में भाई बड़ा शहर आया ही नहीं, छोटे छोटे ऐसे कस्बे, गांव, दस पंद्रह घर वाले, यही सब आए जा रहे हैं। तो इसलिए होटल मिला भी नहीं था कहीं ढंग का कुछ, एक जो छोटा सा गांव था उसी में रूम ले लिया था, आठ सौ कुछ रुपये में मिला था इंडिया के। तो मैंने कहा ठीक है, रात ही गुजारनी थी। बट भाई हैरानी की बात है, अब इतने बड़े शहर में हम जा रहे हैं और कोई बीच में बड़ा शहर था ही नहीं। ये जो लुआंग प्रबांग है ना, पूरे laos की सेकंड बिगेस्ट सिटी है, बताओ। तो अगर आप किसी बॉर्डर से सेकंड बिगेस्ट सिटी तक आ रहे हो तो बीच में फैसिलिटीज़ होनी चाहिए ना बड़े बड़े शहर की। नो डाउट पेट्रोल पंप वगैरह पूरे थे, ढाबे भी, इनका जो खाना मिलता वो तो था ही भाई, हमें अपना कुछ नहीं मिला, बट शहर एक दो तो होने चाहिए थे। खैर अब लुआंग प्रबांग पहुंच जाएंगे तो वहाँ पे मस्त बड़ा शहर है, देखते हैं कैसा कल्चर है वहाँ का, क्योंकि टूरिस्ट बहुत आते हैं उधर।
अभी यहाँ से टोटल 72 किलोमीटर बचा और गूगल मैप दिखा रहा है भाई डेढ़ घंटा, तो वही है डेढ़ घंटे में ही पहुँचेंगे क्योंकि सारा पहाड़ी इलाका है। और रोड जो ख़राब थी ना वो शुरू शुरू की थी कुछ किलोमीटर जब बॉर्डर से हम निकले थे, मतलब आप लगा लो 40-50 किलोमीटर की रोड ख़राब थी, लेकिन उसके बाद सड़कें तो सारी बढ़िया है, गड्ढे थोड़े बहुत आते हैं बीच बीच में, बट वैसे बनी हुई है अच्छे से। और ये है पहाड़ी इलाके की वजह से स्पीड मेंटेन नहीं हो पाती बस। बाकी यहाँ पे डीजल का भी प्राइस पता करेंगे भाई कितना है, महंगा तो होगा यहाँ पे बहुत तगड़ा, तो वो अभी नहीं, अरे भैया अपनी लेन में लो ना, कहाँ घुसा रहे हो। हाँ तो वो अभी नहीं, अभी तो है इसमें ऑलमोस्ट टैंक आधे से ज़्यादा, तो लुआंग प्रबांग तो पहुंच ही जाएंगे। फिर वहाँ से जब इनकी कैपिटल सिटी जाएंगे ना, विएंटीन करके है सिटी, वो सबसे बड़ी सिटी भी है और इनकी कैपिटल भी है, तो वो पड़ेगी अराउंड वहाँ से दो सौ ढाई सौ किलोमीटर के आसपास और, तो तब डलवाना पड़ेगा, तब आपको दिखाऊंगा, मतलब एक दो व्लॉग वेट करना पड़ेगा। अभी तो हम लुआंग प्रबांग में रुकने वाले हैं और वहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे दो तीन दिन अच्छे से। इस देश में भी ना अभी तक भाई जितनी गाड़ियाँ देखी है नाइन्टी परसेंट फॉर्चूनर, हाईलैक्स या फिर फोर्ड की रेंजर, यही सब चल रही है, या इस तरह के टम्पू चलते हैं। नॉर्मल सिडान गाड़ियाँ तो एक भी नहीं दिखी, ना छोटी गाड़ी दिखी कोई भी हैचबैक वगैरह, सबकी सब एस यू वीज़ ही है। ऑब्वियसली भाई जब रास्ते ऐसे है, टेरेन ऐसा है पूरा, तो यहाँ पे तो वही चलेगी ना, नॉर्मल क्या करना। ट्रक वाले भैया ले प्रवाह, देख रहे हो भाई scorpio-n चढ़ाई में कहीं भी चढ़ जाती है एकदम से, पावरफुल गाड़ी है, मज़ेदार। कोई कमेंट मत करना कि mahindra ने पैसे दिए है ये बोलने के, कोई पैसा नहीं दिया, बहुत बार बोल चुका हूँ। जिस दिन देंगे ना सही में मैं बताऊंगा, बट मुझे कोई उम्मीद नहीं है वैसे तो। खैर दे ना दे, अपना यूट्यूब सही चल रहा है, आप लोग वीडियोज़ देखते रहो, शेयर करते रहो, हम ट्रैवल करते रहेंगे ऐसे ही। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ गड्ढा ही गड्ढा देख रहे हो भाई लोग, क्या खतरनाक लेवल का गड्ढा था। सही टाइम पे ब्रेक मार ली, वरना तो सस्पेंशन की जयराम जी हो जाता भैया। ब्रिजेस बहुत सारे बना रखे हैं। असल में जो लेफ्ट में या राइट में आप पानी देख रहे हो, इसका नाम है नाम उन रिवर, नाम ओ river, N A M O U river. तो इसलिए बार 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 ना ऐसे ब्रिजेस आते जा रहे हैं जब जब रिवर क्रॉस करनी पड़ती है। भाई साहब पंद्रह मिनट हो गए, ट्रक वाले भाई साहब ना आगे जाने ही नहीं दे रहे यार। यहाँ मौका था जाने का, बट ये सामने से दो गाड़ियाँ आ रही है यार। यार तो चार ट्रक थे एक ही लेन में, एक को तो ओवरटेक कर लिया, अब तीन हो रहे हैं ऐसी लाइन में। बताओ ब्रिज आ गया, ले लूँ क्या, निकल जाएगी?
देख लो।
अरे निकल जाएगी।
निकल तो जाएगी वो ट्रक वाले भाई साहब तो मान नहीं रहे ना। ना तो ये जाने दे रहे। जाने दो भाई, जाने दो, हमें जाने दो, तुम तो आराम आराम से चलाओ, हैं। हमें निकलना है तेज़ तेज़ तो। ये भी भाई ब्रिज है और वही रिवर है। ये देखो जी, पानी तो कुछ साफ नहीं लग रहा, हरा हरा सा पानी है, बट जो है वो है। अभी दो ट्रक को और ओवरटेक करना है, ये वाला और एक इसके आगे जा रहा है। तो देखता हूँ भाई जैसी मिलेगा जुगाड़, पैर पैर खींच दूंगा पंजा दबा के। अब तो सिर्फ भाई थर्टी किलोमीटर बचा हुआ है, फोर्टी फोर मिनट का रास्ता, पहुँच जाएंगे टाइम से और फिर पेट पूजा करेंगे वहाँ जाते ही पहले। कर दिया जाए पक्का, सोहन कह रहा कुछ नहीं है आगे पक्का। तो भाई हाँ जा सकते हैं, जा सकते हैं, कुछ ना आए प्लीज, कुछ ना आए, लेट्स गो। हो, हो। अरे ट्रक आ गया भाई, साइड लो साइड लो साइड लो। चलो जी फाइनली चारों को ओवरटेक करा, दिमाग खराब हो गया था पीछे चल चल के उनके। अब सक्सेसफुली हम आगे आ चुके हैं भाई। इन इन वाले देशों में ना टू व्हीलर्स बहुत ज़्यादा चलते हैं, मतलब हद से ज़्यादा। थाईलैंड में चले जाओ आप, बाली चले जाओ आप, हैं, मलेशिया चले जाओ, china में तो थे ही, और यहाँ laos में भी इतने स्कूटर वाले लोग हैं, साइकिल और स्कूटर ले लेके मटकते रहते हैं। कहीं कहीं जगह तो ऐसी आती है भाई एक साथ ही लाइन में चल रहे होते हैं स्कूटर वाले, दस पंद्रह। दिखाऊंगा आपको किसी दिन, दिखेंगे ना फिर से। तो बहुत ज़्यादा है भाई स्कूटर यहाँ पे। और ये इलेक्ट्रिक नहीं है, ये नॉर्मल पेट्रोल वाले स्कूटर है। china में तो चलो इलेक्ट्रिक चलते थे तो दिक्कत नहीं थी, ये तो फटफट फटफट करते हुए पूरे रास्ते में धुआं भी निकालते जाते हैं और शोर भी। रास्ता रह गया भाई केवल 5.6 किलोमीटर। और यार ये पता नहीं आंटी ऐसी ना साइड में बैठ के रोड पे क्या बेच रही है, मुझे तो लग रहा है लॉटरी है ये शायद से ना, पाँच पाँच छः छः ऐसे लिखा हुआ है, तो लॉटरी होएगी। ये देख लो एक और ये बैठी हुई है दीदी सी, ऐसी मतलब बहुत सारी दिखी है भाई, एक दो नहीं बहुत ही ज़्यादा। और ये देखना ये भी चलते हैं यहाँ पे शेयरिंग वाले टम्पू या टुक टुक कह सकते हो आप, टुक टुक तो नहीं, शेयरिंग वाले टम्पू ही है ये वाले। हेलो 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 बोल दो भाई, सुस्त क्यों बैठे हो? <laughs> हंस रहे हैं भाई, स्माइल दे दी लौंडे ने। एंड ये देखो भाई लेफ्ट साइड में हमारे टोयोटा का शोरूम, अभी फोर्ड का भी गया। फोर्ड यार इंडिया में प्लीज़ आ जाए, मतलब मेरा इतना मन करता ना भाई कि एंडेवर हो नई वाली, स्वाद सा आ जाएगा। मतलब शोरूम किसी भी देश में देखता हूँ ना फोर्ड का भाई, ऐसे दिल में जलन सी होती है कि यार काश इंडिया में भी होती, लोगों ने काश कदर करी होती उस टाइम पे। ये देखो यहाँ भैया भी बेच रहे हैं, एक खाली औरतें नहीं बेच रही है। ये रही एक दीदी बैठी हुई यहाँ पे, एक ये बैठी हुई भाई स्कूटी के पीछे। क्या है भाई, अरे ये भी है देखना कितने है भाई ये, इतनी क्या लॉटरियाँ बिक रही है laos में। ये लो एक और आ गई, ये भी बेच रही है भाई लॉटरी, पर खरीद कौन रहा है इनसे। अरे उधर देखो दो दो बैठी हुई है एक साथ भाई, ओए होए, हर दुकान हर घर के बाहर एक एक लॉटरी सिस्टम खोल रखा है इन्होंने। ये देख लो, ये आंटी बेच रही है यहाँ पे, कितनी लॉटरी है, ले ले गया एक, क्या पता हम भी करोड़पति बन जाए यहाँ। वैसे तो खैर हम ऑलरेडी करोड़पति बन चुके हैं यहाँ पे आके, क्योंकि यहाँ पे इंडिया का एक रुपये सीधा टू थर्टी टू रुपीज़ बन जाता है। टू थर्टी टू नहीं, मतलब टू थर्टी टू किप जो यहाँ की करेंसी है, के I P. ओ भाई साहब, इन्होंने तो धुआं उठा दिया पूरी रोड पे, क्या पका रहे हैं। और ये मेरे ख्याल से ना लुआंग प्रबांग शहर ही शुरू हो चुका है, क्योंकि जो हमने हॉस्टल की लोकेशन डाली है वो सिर्फ चार किलोमीटर है, तो ऑब्वियसली ये शहर भी फिर लुआंग प्रबांग ही होगा। फाइनली पहुंच ही गए भाई दो दिन के बाद। फ्यूल स्टेशन देखो कितना बड़ा है। और ये अरे खरीद रहे भैया, खरीद रहे लॉटरी, ओए होए क्या बात है, भैया ही जीतेंगे लग रहा है। इंडिया से भाई हम टोटल 9071 किलोमीटर गाड़ी चला के आ चुके हैं, इतना दूर सोचो, ऑलमोस्ट दस हज़ार किलोमीटर दूर। तो अब इसकी सर्विस का भी टाइम आ गया है भाई, बारह हज़ार रुपये मेरे को करवानी पड़ेगी, तो तीन हज़ार और मेरे ख्याल laos में ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कंबोडिया या थाईलैंड में करवा लेंगे, क्योंकि अब laos ज़्यादा बचा नहीं है, मतलब इतना बड़ा नहीं है, कितनी चलेगी मैक्स टू मैक्स आठ सौ नौ सौ चल जाएगी, कंबोडिया में चलेगी दो तीन हज़ार से ज़्यादा शायद से, तो इसलिए कंबोडिया में ही होगी, laos छोड़ो। यहाँ देखो भाई कितनी सारी दुकानें हैं। अब यहाँ ही देख लो भाई सिटी के अंदर कितने टू व्हीलर है, स्कूटर ही स्कूटर, उधर से भी आते हुए ये देखो लाइन से भाई साहब, क्रेजी यार। और आपको बताया था मैंने हाथी फेमस है laos में, तो इसलिए होटलों के बाहर या घरों के बाहर लोगों ने इस तरह के हाथी की मूर्तियाँ लगाई है। ये यहाँ का गोल चक्कर आ गया। और लनसंघाम फ्लावर गार्डन, पता है आपको लुआंग प्रबांग में ना घूमने की इतनी ज़्यादा लोकेशंस नहीं है, होगी भी तो दो तीन जगह होएगी। यहाँ पे लोग आते हैं शांति के लिए, पार्टी करने के लिए, तो इसी रीज़न की वजह से मैंने हॉस्टल बुक करवाया है जिसका नाम है मैड मोंकी हॉस्टल। काफ़ी देशों में इनकी ब्रांच है भाई, मतलब बुक नहीं करवाया, सिर्फ देखा है, वहीं जाके पहले पार्किंग का इशू सॉल्व करेंगे फिर हॉस्टल बुक करेंगे। मैड मोंकी जो है वो बहुत सारे देशों में है, मैं बाली में भी रुका हुआ हूँ, थाईलैंड में भी था शायद से। तो मस्त वहाँ पे उनका पूल वूल होता है, अपना पूल में डुबकी लगाओ, पार्टी शाड़ी करो अपना रात तक और फिर सो जाओ जाके। तो इसलिए यहाँ पे दो तीन दिन चिल करना है अच्छे से, जितनी भी पिछले दिनों की थकान है भाई सब उतार देंगे यहाँ पे मस्त पूल में। टेम्परेचर देख लो भाई थर्टी टू डिग्री हो रहा है, काम माइनस उन्नीस में थे हम जब तिब्बत में थे, और अब सीधा थर्टी टू। और ये जनवरी का मंथ है, फिर भी देख लो बत्तीस डिग्री हो रखा है। रोड तो वैसे यार साफ़ सुथरी है, गंद वंद मचा नहीं रखा लोगों ने, देखना मिट्टी विट्टी तो चलो नॉर्मल चीज़ है यहाँ पहाड़ी इलाके में तो मिलेगी आपको, बट वैसे कूड़ा कचरा इतना ज़्यादा नहीं फैला रखा, साफ ही है रोड। ओ भाई जरा सी चढ़ाई के आई है, सामने वाले ट्रक ने तो बुरी हालत कर दी रोड की, धुआं ही धुआं, औकात दिखा दी भाई, सही बात है। देखना कितना धुआं है, हद हो गई। मुझे पहले लगा था भाई थोड़ा भीड़ भाड़ वाला शहर होगा, मतलब थोड़ा बड़ी सिटी की तरह, बट एक्चुअल में इतनी बड़ी सिटी वाला नहीं है माहौल यहाँ पे। आप लगा सकते हो हिमाचल के या उत्तराखंड के कोई हिल स्टेशन होते हैं ना, उस तरह का माहौल है शिमला वगैरह का।
तो वैसे ज़रूरत की सारी चीज़ें मिल जाएगी, फैसिलिटीज़ मिल जाएगी होटल वगैरह रहने के लिए, बट वैसे बिग सिटी नहीं है वो, ऊंची ऊंची बिल्डिंग है। और ये ब्रांड जो है ना आप देख रहे हो, बियर लाओ, hindi में तो हम बोलेंगे बियर लेकर आओ, और इनका नाम ही है बियर लाओ। तो ये काफ़ी फेमस ब्रांड है laos का यहाँ पे, और बियर इन्हीं की बिकती है और सस्ती भी होएगी। तो जो लोग भी मतलब पार्टी शार्टी करने आते हैं, ड्रिंक व्रिंक बियर मस्त करो अपना। हम तो खैर दोनों ही नहीं करते भाई, ना ज़रूरत है हमें। क्या हाथी फॉरेनर, अच्छा हाँ फॉरेनर आए हुए हैं यहाँ पे काफ़ी। ये देखो भाई हाथी हुए हुए पैलेस सा लग रहा है तो कोई। देखूंगा भाई क्या क्या घूमने की, अभी मैंने रिसर्च नहीं करी सिटी की ज़रा भी, थोड़ा रेस्ट करूंगा फिर रिसर्च करके कल से एक्सप्लोर करना शुरू करेंगे इस शहर को। फर्स्ट डे मुझे लगा था कल की गूगल मैप ना धोखा देगा, laos में ढंग से बता नहीं रहा था, बट ठीक है भाई laos में गूगल मैप ही चलता है तो अच्छे से कोई दिक्कत नहीं। अरे फ्रूट मार्केट है भाई बहुत बड़ी, क्या बात है, मज़े आ गए। चलो ब्रेकफास्ट तो वैसे हॉस्टल में इंक्लूडेड होता है हर रोज़, फ्रूट्स वगैरह वो देते हैं, एटीएम भी है ये रहा, और पहुँच ही गए बस 300 मीटर पे है। पार्किंग होनी चाहिए बस भाई, पक्का इसी में रुकेंगे मैड मंकी में, बहुत पसंद है मुझे, मतलब माहौल ही अलग होता है भाई इस हॉस्टल का ना, जो इनकी फ्रेंचाइजी है पूरी, मज़ेदार वो है पूरा सीन। अपना डांस वांस करो, पूल में डुबकियाँ लगाओ, ओए होए होए, ज़िंदगी हो तो ऐसी है। और ये सारे ही गेस्ट हाउस है भाई लेफ्ट राइट में, अगर मैड मंकी में नहीं हुआ जुगाड़ तो इनमें से किसी में एक में बात करेंगे, जहाँ मिल जाएगा अच्छा वहीं पे डन। यहीं दिखा रहा है भाई, ख़त्म हो गई लोकेशन तो दिख रहा है भाई वो है, है ना, ये रहा ये रहा मैड मंकी। चलो भाई लग तो बढ़िया रहा है, पहले अंदर जाके इनसे पार्किंग की बात करें, होगी पार्किंग है, देखो भाई नहीं है, पूछते हैं, चलो उतर के एक बार मैं साइड लगाऊंगा, तुम बैठे रहो मैं पूछ के आऊँ इतने, मैं ही बात करके आता हूँ भाई, क्योंकि रोड पे तो नहीं लगाऊंगा 2-3 दिन ना, अंदर ही जुगाड़ हो तो सही है। आपको ना फॉरेनर्स बहुत दिखने को मिलते हैं हॉस्टल्स में, क्योंकि ये बजट में रहना पसंद करते हैं ना। 500-600 रुपये पर नाइट में आपको रूम, रूम नहीं मतलब वो बेड मिल जाता है, बंक बेड। इसलिए फॉरेनर जो लंबे समय के लिए आते हैं, 20-20 दिन एक एक महीने के लिए, वो प्रेफर करते हैं कि हॉस्टल में ही रुको, पैसा भी बचता है और लोगों के साथ इंटरेक्शन भी। तो ये इनका लोगो है भाई, मैड मंकी लुआंग प्रबांग। हेलो, इधर ही है क्या रिसेप्शन, पूछ लेते हैं। Do you have parking for car also?
Pardon me?
Car parking, yes.
Car park.
Yeah.
Um, no, we do only for the motorbike.
So where we can park our car?
So you can, you- so you can put outside here as well because out, Yeah, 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 on the road.
Outside where? On the road? Okay.
Because here's our car and we al- we always put uh outside because yeah, because we don't have enough area for.
Oh. We can't park here. तो भाई ये है इनका रिसेप्शन, देख सकते हो, मस्त थीम बना रखी है। Do you have pool also?
Yes, we do swimming pool upstairs.
Okay. And what's the timing?
Uh, swimming pool used from 7 a.m. to 10 p.m. After yeah, after 10 p.m.
10 PM हाँ हाँ Okay okay, सही है भाई।
No swimming, no jumping.
और प्राइस प्राइस भी सही बता रहे हैं। एक बार रूम देख लेते हैं, पार्किंग का जुगाड़ भी क्या बनता है। अंदर ही करवाऊंगा, बाहर नहीं भाई। इनके पास ना पार्किंग टू व्हीलर की है तो ये मना कर रहे हैं, कह रहे बाहर कर देना। तो मैंने अब इनको जुगाड़ तो बताया, मैंने कहा ये वाला स्पेस मुझे दे दो खाली, यहाँ पे पार्क कर दूंगा। हमने गाड़ी तो निकालनी नहीं है अब आगे कुछ दिन, इसलिए बेटर है कि एक ही जगह खड़ी हो जाए और इनको भी दिक्कत नहीं होएगी जो बाइकों वाले या टू व्हीलर वाले आराम से। कोई बात तो कर रहे हैं भाई, मैनेजर है पता नहीं आके। असल में ना इनका बार और रेस्टोरेंट है बाहर, तो शाम के टाइम ये कह रहे हैं काफ़ी लोग आते हैं तो वो अपने व्हीकल्स खड़े करते हैं। अब मैंने रिक्वेस्ट तो करी है, या तो उधर जगह दे दो या यूँ जगह दे दो, कहीं भी जगह दे दो, बट they दो यार, क्योंकि बाहर मेरा ना सही में मन सा नहीं है खड़ी करने का। और शायद से मुझे कल इंडिया जाना पड़ रहा है। अब आप कहोगे ये क्या भाई अचानक से इंडिया, तो कुछ है सीन, अभी मैं बताता हूँ, पहले सॉर्ट आउट कर लूँ। इसलिए हो सकता है कि मैं पाँच छः दिन के लिए इंडिया जाऊँ तो पीछे से गाड़ी सोहन को तो आती नहीं चलानी, तो मुझे ऐसी स्पॉट चाहिए जहाँ पे फिक्स रहे, हिलानी डुलानी ना पड़े। सोहन यहीं रुकेगा क्योंकि ऑब्वियसली उसको ले जा नहीं सकता साथ में, अगर उसको भी ले गया तो गाड़ी कौन देखेगा यहाँ पे, संभालेगा। तो इसलिए सोहन यहीं रुकेगा, मैं इंडिया जा रहा हूँ। 98% चांसेस है मैं कल निकल रहा हूँ, फ्लाइट बुक करनी है। ये नहीं मान रहे, मेरे को लग रहा है बाहर ही कहेंगे या
Sorry, they they are not allowed to book here because uh, actually the, we are quite busy for, for the bike parking here.
not allow. Okay
So if you want to park, so we are uh, take the out truck to be to park at that side, but you can park this side.
that's parking also outside the road. भाई रूम वूम तो बढ़िया है, बंक बेड 538 रुपीज़ पड़ रहे हैं इंडियन करेंसी में पर नाइट। यहाँ के हो गए 1,25,000 किप। तो मुझे तो अच्छा लगा, बस पार्किंग अंदर नहीं हो पा रही, वो कह रहे बाहर ही खड़ी करनी पड़ेगी। तो एक दो हॉस्टल और है आसपास, थोड़ा सा नज़र मार लेते हैं, अगर कुछ दिखेगा अच्छा तो ठीक है, वरना इनके बंक बेड ना बढ़िया लगे मुझे। वॉशरूम भी साफ़ सुथरे और एसी भी तगड़ा चल रहा था, वाईफाई भी अच्छा है यहाँ पे, बाकी फिर भी देख लेना चाहिए। भाई एक मिला तो है, यहाँ से 1.5 किलोमीटर दूर है हॉस्टल, अच्छी रेटिंग है उसकी भी, रूम भी अच्छे हैं, तो पता करते हैं जाके पार्किंग का। अच्छा हुआ मैंने बुक नहीं करा भाई पहले ही, क्योंकि बुक कर देता तो आप फंस जाते ना, रहना पड़ जाता। यहाँ भी जो गेस्ट हाउस है उनमें भी देखता हूँ भाई किसी पे कुछ मिल जाए क्या पता। इस तरह के देश या इस तरह के शहर ना मुझे बहुत पसंद होते हैं भाई, आराम से रेस्ट करने के लिए। एक ये गेस्ट हाउस है भाई, इनसे ही पूछते हैं, चलो आए हैं तो। पार्किंग लग तो रही है, अंदर ही है, है तो भाई अंदर गेस्ट हाउस, लाइटें वाइटें चल रही है, एक बार जाके पता कर आते हैं, क्या पता तुक्का लगी जाए यहाँ पे। अच्छा भाई कौन सा है बट अब इनमें से भाई घुसा तो दी गाड़ी है, किसी का बोर्ड लग रहा है देखना। आगे कहाँ चलूँ अब तो ख़त्म ही हो गई रोड, हो गई ख़त्म है रोड आगे, बस वही तो बंद ही हो गई है। तो ये रहा भाई गेस्ट हाउस, और यहाँ ना पार्किंग भी अगर इन्होंने बाहर भी करवाई तो गली में है, सेफ रहेगी। हेलो let's see भाई कैसा रूम है, कितने का है। असल में पीछे से सोहन अकेला रहेगा तो ज़्यादा महंगा रूम अकेले के लिए तो फ़ायदा नहीं ना कोई, तो मैं इसलिए हॉस्टल सोच रहा था। Hello room how much?
And do you have parking, car parking? यार इनको इंग्लिश नहीं आती, मैड मंकी वालों को तो आती थी तगड़ी। चलो ट्रांसलेट करके दिखाते हैं। Car parking outside, okay okay, हाँ तो ठीक है, गली में है ना, सेफ ही रहेगी वहाँ ओपन रोड पे। असल में यहाँ चोरी चकारी का डर नहीं है, यहाँ पे है कि लोग पी इतनी लेते हैं ना रात को कि कोई स्कूटर वाला जा रहा है या गाड़ी वाला जा रहा है, वो पीने के चक्कर में मेरी गाड़ी में ना ठोक दे बाहर रोड पर, बस डर उस चीज़ का है। तो यहाँ गली में तो कौन ही आएगा गाड़ी और स्कूटर घुसा के हैं, वहाँ पे रोड में दिक्कत थी। शूज़ उतारने पड़ेंगे तो कह रहे हैं, दिखने में तो सही सा लग रहा है भाई, वुडन का काम है पूरा का पूरा। ये कॉमन एरिया होगा, पर लोग इतने दिख नहीं रहे यहाँ पे, थोड़ा सा खाली खाली सा है। वाईफाई अच्छा होना चाहिए और बाथरूम साफ हो बस, और क्या करना। ये रूम है भाई, कर दो लाइट ऑन। ओ ये तो डबल बेड है भाई, ये तो महंगा होगा सिस्टम। बड़े बड़े दो बेड लग रहे हैं, मतलब फैमिली रूम है, फ्रिज भी अंदर ही दे दिया भाई सब कुछ इन्होंने तो। और ये बालकनी है जहाँ से गाड़ी भी दिखती रहेगी बाहर। How much for this, how much? हाँ कितना है ये?
Keep season keep keep.
हम्म keep keep how much keep? ओ भाई चार लाख, चार लाख कीप हो गए, divided by two thirty two, सत्रह सौ। And single, single room, one room, single room, this bed, one, one bed. ये तो सत्रह सौ रुपये का बहुत महंगा पड़ जाएगा। मतलब आज रात के लिए तो ठीक है अगर दो लोग रुक रहे हैं, पर खाली सोहन रुकेगा छः सात दिन इस पे तो क्या फ़ायदा। ये है भाई सिंगल वाला ये कह रहे हैं। अरे ये भी तो दो बेड ही है, ये कौन सा सिंगल है? देखना दो बेड ही तो लग रहे हैं। How much for this? Same but we want less, cheaper for one, one person, one, one, how much?
เอาส่งห้องอะ เอาห้องเดียว
तीन लाख पचास हज़ार, ये तो महंगा है। Divided by two thirty two, पंद्रह सौ रुपये का पड़ रहा है। हाँ ये है भाई सिंगल बेड वाला ना, ये शायद सस्ता होगा। तो काफ़ी बड़ा ही है बेड भी, एसी भी लगा हुआ है, बालकनी भी है, बाथरूम भी है। How much is for this?
สามแสน
हाँ, अगर आठ सौ में भी दे देंगे ना तो ले लेंगे। महंगा दे रहे हैं यार, तीन लाख बोल रहे हैं। तीन लाख डिवाइडेड बाय टू थर्टी टू, बारह सौ रुपये। तो भाई फाइनली चलो मिल ही गया। इसी रोड पे लास्ट वाली बिल्डिंग है, वो वाला है अपना जो एक हॉस्टल, और इनकी पार्किंग है यहाँ पे, ये देखो। तो अब ये है ना सेफ की वो है मेन रोड, और ये गली सी है, तो यहाँ पे अब कोई पी पा के भाई क्या ही ठोकने आएगा हमारी गाड़ी को है। और सोहन बाकी देखता भी रहा करेगा, हर रोज़ एक बार नज़र मार लेगा। तो अब सही है, साइड साइड में पार्किंग है, बढ़िया। बैग वैग निकालते हैं और चेक इन करते हैं जी। देखना क्या हालत हो रही है भाई गाड़ी की। अब तो खैर आके ही करवाऊँगा, क्योंकि पीछे से तो चलेगी नहीं, अब ये खड़ी रहनी है तो फिर क्या फ़ायदा होगा। बैग कुछ तो पड़े रहने देंगे गाड़ी में ही, जो मुझे इंडिया ले जाने वो है एक ये वाला, एक वो वाला और एक छोटा ट्रॉली बैग। बाकी तो सोहन का एक बैग रहेगा अंदर। अभी फ़िलहाल ये वाला ले चलते हैं बस, और ज़रूरत नहीं है। एक बेड पड़ा है भाई 560 या 570 रुपीज़ पर नाइट का, तो अच्छा है, वाईफाई भी है और उनके पास रेस्टोरेंट भी अपना। पहले तो पेट पूजा ही करेंगे, पासपोर्ट वासपोर्ट दे के चेक इन कर लेते हैं फटाफट। गली में है ना तो थोड़ा सही है, शांति भी रहेगी अपना, कार की भी अब टेंशन नहीं और स्टे की भी टेंशन नहीं। ये डोम है इनके, कुछ बेड इधर है, कुछ बेड इधर है, हमारा नीचे है जो इन्होंने दिखाया है। वो तेरी अरे भाई साहब डरा क्यों रहे हो? ये है भाई रेस्टोरेंट, मस्त पिज़्ज़ा वीज़ा मिल जाएगा। चलो चेक इन कर लेते हैं। और कल मेरी ट्रेन बुक करवाई है मैंने यहाँ से, इनकी कैपिटल सिटी जो है ना वहाँ की, क्योंकि फ़्लाइट वहीं से मिल रही थी इंडिया, मतलब इंडिया क्या अभी बताऊँगा। तो ट्रेन स्टेशन के लिए टैक्सी भी दे रहे हैं दो लाख बीस हज़ार, यानी मोटा मोटा कितने हो गए, आठ सौ रुपये की टैक्सी है भाई, महंगी नहीं है बढ़िया। चलो अब क्या करें, टुक टुक है वो भी, ऑर्डर कर लेते हैं यहीं पे और चेक इन कर लेते हैं। भाई वहाँ से अब हम चेकआउट करने की सोच रहे हैं, क्योंकि एसी तो चलो नहीं था, मैंने देख लिया था पहले ही, पंखे में मेरे को लगा हो जाए गुजारा, पर मच्छर बहुत थे दस मिनट लेटने पे। और दूसरी चीज़ भाई जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पावर सॉकेट, वो ही नहीं था किसी बेड पे। अब हॉस्टल में आए नॉर्मल होता भाई, हर बेड में एक ना एक स्विच देते हैं चार्जिंग के लिए, पर उसमें था ही नहीं भाई, पूरे रूम का एक ही स्विच था, वो भी बेड से बहुत दूर। बात नहीं बनी। अब देखते हैं, वो जो आंटी का देखा था ना गेस्ट रूम, उन्हीं से बात करते हैं भाई। वो बोल तो पंद्रह सौ रुपये रही थी पर नाइट, अगर मान जे हज़ार बारह सौ में तो फिर सही है, वरना फिर मैड मंकी का देखते हैं, उसमें थोड़ा पार्किंग का इशू है। बाकी तो भाई एक नंबर का था वो, चार्जिंग सॉकेट वगैरह सब कुछ थे वहाँ। मैंने यहाँ चेक नहीं करा उस वक्त ना चार्जिंग सॉकेट, देख लेता तो लेता ही नहीं यार, लफड़ा हो गया। चलो देखते हैं अब क्या सीन है। अब मैं सोच रहा हूँ वहाँ के एक रात के पैसे तो दे ही दिए, अब रह के क्या ही आना भाई, मच्छर ही काटते रहते पूरी रात, तो यहीं शिफ्ट हो जाते, यहाँ भी ले लिया। अब वहाँ के जो मतलब सोलह सौ रुपये, बारह सौ रुपये भरे वो वेस्ट हो गए भाई। ठीक है यार, कंफर्ट भी ज़रूरी है ना। ये है भाई टम टम करके कुछ नाम था इसका। और पार्किंग देखो, जस्ट इसी के बाहर इनका शेड लग रहा है ना, वो वाला शेड, उस शेड के नीचे पार्क करके इंडिया चला जाऊंगा। बढ़िया, देखो काफी सही जगह है अपना, मस्त ऊपर शेड भी, बारिश आए तूफान आए कुछ भी आए, और कोई रोड से ऐसे ठोक ठोक के भी नहीं जाएगा गाड़ी को। I know भाई मैं थोड़ा एक्स्ट्रा सोच लेता हूँ नेगेटिव, बट आदत है मेरी, है precaution is better than cure, इसलिए पहले ही ध्यान रखो ताकि बाद में पछताना ना पड़े। अभी इस गाड़ी को लेकर बहुत दूर जाना है, अब इंडिया जाना पड़ रहा है, वो क्यों जाना पड़ रहा है वो तो हम अभी निपटा ले, वहाँ से बैग ले आए, अपना चेकआउट कर ले, खाना वाना खा लेते हैं, वो पैसे तो वापस देंगे नहीं, अब ऑब्वियसली चेक इन कर लिया था हमने, तो खाली बैग उठा लाते अपना, खाना खा के फिर आपसे बातचीत करूंगा पूरा कि क्यों भागना पड़ रहा है मुझे इंडिया ऐसे। चलो जी चलो, हमारा बैग आ गया है, एक ही बैग रहता था, बाकी तो हमने रख लिए थे पहले ही। पास में ही एक रेस्टोरेंट है भाई, एक किलोमीटर दूर, पिज्ज़ा के लिए, तो मस्त सब पिज्ज़ा खाते हैं, क्योंकि यहाँ मैंने आपको बताया ना इटालियन फूड आपको मिल जाएगा और फ्रेंच फूड भी मिल जाएगा, लेकिन अपना टाइप का नहीं मिलेगा, तो कोई नहीं, पिज्ज़ा से ही काम चला लेते हैं। मार्गरेटा चीज से भरा हुआ विद कोल्ड ड्रिंक, हाय हाय आज तो पिज्जा, ओए होए बड़े दिन हो गए भाई।
खाना मिल रहा है बड़े दिनों बाद।
सही बात है, कल भी पूरा दिन हम खाली पेट, सिर्फ एक मैगी खाई, आज भी पूरा दिन खाली पेट, मतलब लास्ट 48 आवर्स से हमने सिर्फ एक मैगी के पैकेट के अलावा और चार दो दो आइसक्रीमों के अलावा कुछ नहीं खाया। दो एप्पल, एक कल खाया एक आज खाया, तो ये हालत हो रखी है ट्रैवलिंग में।
दो एप्पल
और लोगों को लगता है ट्रैवलिंग आसान है, मजे आते हैं। बताओ भाई मजे आते हैं? हैं?
बहुत मजे आ रहे हैं, आप भी आ जाओ फिर पता चलेगा।
सही बात है। वैसे देखो नो डाउट मजे तो होते हैं, आपको घूमने को मिल रहा है, बट चैलेंजेस बहुत होते हैं। ड्राइव करो पूरा पूरा दिन, रास्तों का नहीं पता कैसे है कैसे नहीं, खाना नहीं मिलता टाइम पे, बॉडी में न्यूट्रिएंट्स नहीं जा रहे टाइम पे, हालत खस्ता हुई पड़ी है।
लो भाई ये आ गया है ला सिलापा इटालियन एंड लाओ किचन। तो यहाँ पिज्ज़ा मिलेगा बट पार्किंग नहीं मिल रही है। तो ये पीछे थी, ये बड़ी समस्या है भाई यहाँ पे ना पार्किंग को लेके। चलो लगाते हैं, यहाँ लगा दूँ।
घुमा के लाना पड़ेगा।
ये भी पिज्ज़ा का है देखना।
हाँ। ना ये किसी और का है।
हाँ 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 भाई भीड़ तो नहीं है आज, चलो जल्दी मिल जाएगा ऑर्डर अपना। बाहर बैठे अंदर बैठे, अंदर ही बैठते हैं आराम से। Hello, do you have pizza? Pizza है। लो जी लो, ये आ गया अपना margherita pizza and French fries, साथ में पेप्सी। मजेदार, दिखने में तो अच्छा लग रहा है। चलो जी पेट पूजा डन। और बिल देख लो, तीन लाख नौ हजार रुपए का बिल आया सिर्फ पिज्जा खाने का। भाई साहब इतनी महंगी कंट्री है ना भाई, तीन लाख रुपए का पिज्जा खाया है हमने, सोचो हालत ही खस्ता हो गई आज तो। <laughs> मजाक कर रहा हूँ भाई, ये इंडियन करेंसी में बने मोटा मोटा बारह सौ तेरह सौ रुपए, जिसमें दो मैंगो शेक भी ले लिए थे हमने, तो सही है, काफी महंगा नहीं है उस हिसाब से। तो भाई मेरा ना बैगेज अलाउड है सिर्फ पच्चीस किलो, तो एक बैग मैं ये ले जा रहा हूँ बड़े वाला और एक ले जा रहा हूँ वो छोटा सूटकेस। अब इसमें भी क्या है, सर्दियों वाले कपड़े भर लेता हूँ, ये जैकेटें वैकेटें जो इंडिया ही छोड़ के आ जाऊंगा, क्योंकि अब आगे वाले देशों में सर्दियाँ मिलेगी नहीं, तो फिर इन कपड़ों की यहाँ जरूरत भी नहीं है, गाड़ी खाली होएगी थोड़ी। और थोड़ा बहुत सामान रख लिया जो मैंने china से खरीदा था ना, जैसे कि ये गेम वेम पार्थ वार्थ के लिए जो जो गिफ्ट है, तो वो सब कुछ ले जाता हूँ ताकि यहाँ से टेंशन फ्री। पहले मैं सोच रहा था एक ये एक ये दोनों बैग ले जाऊँ और एक वो तीसरा, फिर मैंने कहा ले जाने में भी दिक्कत होएगी, ऊपर से लगेज का ना पैसा पे करना पड़ेगा, क्योंकि मेरी ना फ्लाइट यहाँ से डायरेक्ट नहीं है। मैं आपको समझाता हूँ मैं जा कैसे रहा हूँ भाई, बहुत लंबा रूट पकड़ रहा हूँ मैं। पहले यहाँ से मैं जाऊंगा भाई इनकी कैपिटल सिटी वियतियान करके, कल मेरी ट्रेन है ग्यारह बज के कुछ मिनट की, वो दो घंटे लेगी और मुझे कैपिटल सिटी छोड़ देगी एक डेढ़ बजे दोपहर के, ठीक है, दो बजे मैक्स टू मैक्स। फिर वहां से मैं जाऊंगा उनके एयरपोर्ट में, वाटवा करके एयरपोर्ट है शायद से उनका, तो वहां से मेरी फ्लाइट है थाईलैंड की। फिर मैं थाईलैंड लैंड करूंगा डेढ़ घंटे बाद और थाईलैंड में रुकूंगा दो दिन, कल का दिन और परसों का दिन। फिर परसों मेरी जो है वो विस्तारा की इंडिया की फ्लाइट है, क्योंकि भाई यहाँ से डायरेक्ट फ्लाइट इंडिया की कोई भी नहीं थी और सस्ता ऑप्शन यही मिल रहा था। तो सोचो मैं निकलूंगा तो कल, बट पहुंचूंगा भाई दो दिन बाद इंडिया, तो समझ रहे हो ना, लफड़ा है बट जाना पड़ रहा है भाई। बस लास्ट ये सेट कर लूँ, उसके बाद पक्का बताता हूँ आपको। ये जूते वूते जो यूज के नहीं है ना, ये सब घर पे छोड़े आऊंगा अब। आते वक्त इसी बैग में खाने का सामान ठूस लाऊंगा, जैसे चिप्स, कुरकुरे, काजू कतली हुए। हाँ भाई सोहन, फिर मैं तो इंडिया जाके खाऊंगा देसी रोटी सब्जी, और तुम यहाँ पे हैं आए शर्मा गया। <laughs> तो वैसे सोहन का जाने का मन तो है, है मन नहीं है? नहीं है भाई, मना कर रहा नहीं है मन जाने का। ये तो कह रहा मौज है मेरी, मैं तो यहाँ मस्त घूमूंगा। है ओए होए,
क्या करना है जाके गुड़गांव वैसे भी।
सही बात है। गुड़गांव जाके भी क्या ही करेगा, सोचो यहाँ पे घूमने के लिए मिलेगा तो आसपास घूमता रहेगा, बाकी अपना होटल में थोड़ा बहुत जो एडिटिंग का काम है वो, क्योंकि अब vlogs तो आ ही रहे, आपने देखे ही होंगे ऑलरेडी।
हमारी china के पंद्रह बीस vlogs ना पेंडिंग पड़े थे, तो अब वो इन दिनों में वो डल जाएंगे सारे के सारे। खैर मैं तो पास्ट में हूँ, आप तो ये फ्यूचर में देख रहे होंगे, और जब तक आप ये व्लॉग देख रहे होंगे मैं वापस laos भी आ चुका हूँ। इस हिसाब से मैं प्लानिंग करके जा रहा हूँ भाई। देख रहे हो पूरा दिमाग है एक नंबर का मेरे में। चलो बैग वैग पैक करें, जो जो सामान है वो लेते हैं।
The next morning.
हाँ जी, तो भाई आज नेक्स्ट डे है। कल रात को तो मैं पैकिंग वैकिंग करके फिर उसके बाद काम निपटाया और सो ही गया, बताना ही भूल गया आपको। दिन में देख लो भाई, इस तरह से गेस्ट हाउस है इसी वाली बिल्डिंग में, नीचे हमारा रूम है और जस्ट इसी के बाहर हमने खड़ी कर दी अपनी माफिया scorpio-n को शेड के नीचे। तो रात को ढंग से दिख नहीं रही थी ना, मैंने कहा चलो दिन में दिखा देते हैं। बहुत ज़्यादा गंदी है पर कोई बात नहीं, आके ही धुलवाएंगे। और आज इसको फाइनल बाय बाय बोल के भाई मैं जा रहा हूँ इंडिया में। जी हाँ भाई, scorpio-n रहेगी अब laos में और मुझे इमरजेंसी में जाना पड़ रहा है इंडिया, क्योंकि इंडिया में है मेरी मासी की शादी, तो मुझे वो शादी अटेंड करना है, इसलिए भाई मुझे जाना पड़ रहा है वहाँ पे। प्लान थोड़े से डिले हो गए हैं। पहले मुझे लग रहा था कि जब शादी है ना उस टाइम तक मैं थाईलैंड पहुँच जाऊँगा शायद से, बट हम इंडिया से भी लेट निकले, फिर china में भी हमने एक्सटेंड कर दिया, जहाँ 20 दिन का प्लान था वहाँ 40 दिन घूम लिए china, नेपाल में भी 3-4 दिन एक्स्ट्रा लग गए, तो उस रीज़न की वजह से थाईलैंड पहुँच ही नहीं पा रहा मैं उस डेट को जब शादी है। तो मैंने सोचा laos से ही खड़ी करती, क्योंकि laos का वीज़ा वापस से मिलना आसान है, लेकिन इससे अगली जो कंट्रीज़ है फिर वियतनाम, कंबोडिया, उनका वीज़ा जल्दी से नहीं मिलता। तो इसलिए मैंने फिर डिसाइड किया कि laos से ही बेटर है, इंडिया जाते हैं और वीज़ा अप्लाई करके वापस laos ही आ जाऊंगा और यहाँ से फिर ट्रिप कंटिन्यू करेंगे अपनी। तो ये सारा सीन है भाई कि क्यों मैं इंडिया जा रहा हूँ। ऊपर से वैसे एक और रीज़न भी है, हमारे घर का ना कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो जो पुराने वाला ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर था ना उसको हमने पैसे दे रखे थे, बट भाई वो बिना काम करे भाग गया और पैसे भी ले गया। तो इसलिए वहाँ पे थोड़ी गड़बड़ चल रही है नए कॉन्ट्रैक्टरों को लेकर, और काम बिल्कुल रुका पड़ा है, जो मैं चाहता नहीं रुके, क्योंकि मेरे पीछे पीछे से काम निपट जाए जब तक मैं जाऊँ तो अच्छा है। तो इसलिए अब मैं जा ही रहा हूँ इंडिया, तो नया कॉन्ट्रैक्टर को भी फाइनल वाइनल करके चीज़ें फिर मुझे वापस आना पड़ेगा। तो यही सब रीज़न है भाई। मेन तो शादी है, शादी की वजह से मैं जा रहा हूँ, शादी अटेंड करेंगे और फटाफट से कुछ दिन बाद laos वापस आ जाएंगे अपनी गाड़ी के पास। ठीक है जी, तो ख़त्म करते हैं भाई आज के व्लॉग को। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।